किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। किसान भाइयों, गेहूं की बुआई के समय कौन सा खाद डालें? किसान भाइयों, अगर बुआई के समय सही खाद यानी कि सही पोषक तत्व अगर आप अपने खेत में डाल देते हैं तो इससे फसल उत्पादन में काफ़ी बढ़ोतरी की जा सकती है। गेहूँ की बुआई के समय बहुत से किसान NPK बारह बत्तीस सोलह का प्रयोग करते हैं, वहीं कुछ किसान DAP अठारह छियालीस जीरो का प्रयोग करते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि दोनों ही खाद का अगर आप प्रयोग करते हैं तो क्या-क्या इनका फ़ायदा मिलता है, इन दोनों में से कौन सा खाद का रिजल्ट बेहतर मिलता है और किन बातों का आपको ध्यान में रखना होता है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आगे भी आपको इसी प्रकार की जानकारी मिलती रहे। किसान भाइयों, सबसे पहले बात करते हैं NPK बारह बत्तीस सोलह। किसान भाइयों, इसमें मुख्य रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास तीनों तत्व मौजूद रहते हैं। बहुत से किसान गेहूं की बुवाई के समय NPK बारह बत्तीस सोलह का प्रयोग करते हैं। अगर आप NPK बारह बत्तीस सोलह का प्रयोग करते हैं तो इससे आपकी गेहूं की फसल में बुआई के समय नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की पूर्ति हो जाती है। इसके अलावा बहुत से किसान DAP अठारह छियालीस जीरो का प्रयोग करते हैं। DAP अठारह छियालीस जीरो में नाइट्रोजन, फास्फोरस पाया जाता है। इसके अलावा इसमें पोटास की मात्रा मौजूद नहीं होती है। बहुत से किसान जहां पर NPK उपलब्ध नहीं होता है वो DAP अठारह छियालीस जीरो का प्रयोग करते हैं। किसान भाइयों, आप दोनों में से किसी भी खाद का प्रयोग कर, कर सकते हैं। दोनों ही खाद का रिजल्ट अच्छा मिलता है। लेकिन अगर आप DAP अठारह छियालीस जीरो का गेहूं की बुआई के समय प्रयोग कर रहे हैं तो आपको अलग से पोटास देना होगा। बहुत से किसान केवल NPK के द्वारा बुआई करते हैं तो उनके खेत में तो पोटास की पूर्ति हो जाती है। वहीं कुछ किसान अगर DAP अठारह छियालीस जीरो के साथ बुआई कर रहे हैं तो उनके खेत में पोटास की कमी नज़र आती है। तो अगर आप DAP का प्रयोग कर रहे हैं तो आप पोटास का प्रयोग अलग से ज़रूर करें। अलग-अलग क्षेत्रों में किसान इन दोनों खादों का प्रयोग करते हैं, लेकिन गेहूं की अच्छी पैदावार शुरुआत में बढ़िया ग्रोथ के लिए फसल में तीनों तत्वों की पूर्ति होना बेहद ज़रूरी है। या तो आप NPK बारह बत्तीस सोलह के साथ गेहूं की बुवाई करें। अगर आपके यहाँ पर ये उपलब्ध नहीं होता है तो आप DAP अठारह छियालीस जीरो के द्वारा गेहूं की बुवाई कर सकते हैं। इसके अलावा आप पोटास को खेत की अंतिम जुताई के समय खेत में बिखेर सकते हैं, जिससे गेहूं की बुवाई के समय पोटास की पूर्ति हो जाएगी। तो किसान भाइयों, ये थी छोटी सी जानकारी। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, अपने किसान भाइयों के पास शेयर करें। धन्यवाद। जय किसान।